पूर्व केंद्रे मंतरी और बीजेपी के वरष्ट निता चौधरी बीरेंद्र सिंग अपने बयान पर कायम है ये बात उन्होंने दिल्ली में कही बिरेंदर सिंग ने कहा कि वो अपनी उस बात पर कायम है कि अगर बीजेपी जेजेपी के साथ रहती है तो वो बीजेपी में नहीं रहेगी कॉंग्रिस में जाने के अटकलों पर चौधरी बिरेंदर सिंग ने कहा कि फिर दूसरे दलों के नेता तै नहीं करेंगे कि वो कब कहा जाएंगे बिरेंदर सिंग ने कहा कि वो आज भी एक दिन में सोनिया गांधी, राहुल गांधी और मलिक अर्चुन खरगे से मिल सकते हैं कॉंग्रिस में जाने के लिए किसी की स्विकर्टी की सुरत नहीं पड़े चौदरी विरेंदर सिंग जी हमारे साथ है, पूर्व केंदर मंत्री है और भाशपा के वरिशनेता है लेकिन भाशपा से नाराज है क्योंकि जेजेपी भाशपा के साथ है यही नाराजगी की वज़े है सर, यह कोई और वज़े है देखिए नाराजगी कुछ नहीं, एक पुलिटिकल सोच है मेरी और वो यह है कि अगले चुनाओ में जेजेपी हमारे साथ मिलके चुनाओ लड़ेगी तो भारतिय जनता पार्टी को नुकसान होगा, उसका लाब नहीं है अगर आप सहन करेंगे तो मुझे तो अच्छा नहीं लगता मैं इस परिस्तिती में भारतिय जनता पार्टी में नहीं रहनगा यह मैंने स्पष्ट बोला है आप नहीं रहेंगे, सांसत साव है ब्रजिंदर सिंग, आपके बेटे भी है हिसार से प्रेमलता जी मैं वरिस्त वीजेपी नेटा है और विधायक भी रही थी अब उन दोनों का फिर किस तरह से होगा क्योंकि परिवार तो एक ही है ना सर् नहीं वो दो प्रेस कांफेरेंस और कर लेना हुंसे भी प्रिश्वरी वो इस फैसले में आपके साथ नहीं लेकिन राजनितिक बात आपने काफ फैसला मैं यो कुंगा उनका फैसला मैं करूगा नहीं पैसला करेंगे लेकिन मेरी कुछ औलवनिस कर देंगे जो हं पर इस सारे क्या आरूप लगाते हैं और कोट में खसीटेंगे या तो साथ दिन में सावित करके दिखाऊ दिख विजे चुटाला का तो गजब है वो तो उसकी डिगरी भी सारी सही है उसकी क्वालिफकेशन भी पूरी है उसका बोल चाल का तरीका भी मैं यह पूछना चाहता हूं कि कम से कम बात सही करो कोट में जान आनी में ते ताउं से घेरे हुए हैं सिरफ करप्शन ही नहीं राजनेतिक जूट बोलने के भी एक्सपर्ट हैं मैं तो यह करता हूं कि एक जैसे इलेक्शन कमीशन कुछ ना कुछ बोलता है कि वही कोड़ ऑफ कंड़क्ट क्या होता है ऐसे लोगों पे तो कोड़ ऑफ यह मेरे से पूछ रहे हैं किस बात के लिए पूछ रहे हैं तो उनको भेजो आप भी सिफारश करो कि कोड़ में जाएं उन्होंने जो हर्याना का वातावर्ण खराब किया है मैं यह कहता हूं कि मैं पचास साल से राजनेतिक जीवन है मेरा देविलाल जी की भी सरकार में मै MLA था कॉंग्रेस का उंपरकाच चोटाला जी की भी सरकारें देखिएं बंसिलाल जी की भी सरकार थी मैं कॉंग्रेस में था वो पिंदर सिंग हुड़ा और दूसरे भी परासिदास गुपता जी उकम सिंग जी यह नहीं इनोंने तो सत्ता का जितना दुरूपयोग यह कर स सत्ता में हिस्सेदारी इसलिए दी है कि एक साही सरकार बनाएं लेकिन सत्ता का दुरूपयोग ना करें सत्ता का दुरूपयोग सिर्फ जेजेपी है क्या फिर बीजेपी पे कोई ऐलिगेशन नहीं है बता तो दिया मैंने कि मैं तो अब भी यह बात मानता हूं कि पारा पॉर्टफोलियो दे देते हैं और जिसको आप प्रेस के लोग मलाई वाले महक में बोलते हैं उनका दुरूपयोग करने के लिए दिये थे क्या उनको में सुधार करने के लिए दिये थे कॉंग्रिस से भी कोई बहुत अच्छा वेलकम वाला आपको मिला नहीं प्रदेश अध्यक से बात कर रहे थे बुपेंदर सिंग उड़ा से बात कर रहे थे उन्होंने तो टाली दिया कि क्या चले गए क्या गटबंदन तूट गया तो लेकिन उदेवान जी जो कि प्रदे बिरिंदर सिंग हुड़ा प्रेस कॉंफरेंस में जो उसने कहा किसी से कहलवाने से बात नहीं बनती उनसे पूछा गया कि क्या कॉंग्रेस वेलकम करेगी चौदरी साब को चौदरी बिरिंदर जी को यह जो है ना बिरिंदर सिंग उसको यह मतलगा हो के बिरिंदर सिंग कहीं ना कहीं यह कहेगा कि मैं आप से अपने कांग्रेस में आने की आपकी स्विकृति चाहता हूँ यह नहीं है अगर मेरे साथ लोग हैं मेरी अपना राजनेतिक जीवन है मेरी विचार धारा 42 साल तक कॉंग्रेस में जो आदमी रहा हो उसकी विचार धारा क्या है वो भी जानते हैं और दूसरे लोग भी जानते हैं और फिर मेरे से कोई किसी को परिशानी होगी तो वो हो क्योंकि उनको तो और भी बहुत परिशानी है लेकिन मैं ये समझता हूं कि मेरा भारतिय जनता पार्टी को सिर्फ ये कहना है कि मैं आपके साथ हूँ अगर आप अपना अलाइंस खतम करते हैं तो फिर मैं फैसला करूँगा तो कॉंग्रेस हो सकता है वो तो आप कह रहे हो पूछ रहा हूँ और बोलो ये कोई पार्टियां सारी जो है पार्टि से भी कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको आप साधार ना ले मैं ये कह रहा हूँ कि मैं एक कोशिश में हूँ कि पार्टियों में भी जो मेरे विचारों से कुछ सहमती रखते हैं कम से कम उन विचारों का ये नहीं कह तक मैं उस पार्टी में जाओंगा लेकिन मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि उन पार्टी अगर उन विचारों को ये कहे कि हाँ वह यह बात तो ठीक है तो मैं उनका समर्षक भी बन सकता हूं कोई जरूरी नहीं है कि पार्टी में जाने से ही होता सब कुछ और दूसरी बात यह है कि कॉंग्रिस में मैं जब जाओं या मैं सोचू जाने की तो यह जो लोग है यह नहीं यह भूल जाओ नहीं भूल भी हैं लेकिन मैं उनसे भी कभी कांग्रिस में ना जाने की आने की कांग्रिस छोडने की कांग्रिस जोएन करने की कभी बात नहीं करी और अध्यक्ष जो हैं अर्याना के उनसे भी मेरे को कभी इस बात पर कोई लेकिन मैं यह निरने सिरफ बोलने के लिए नहीं होते राज जिस तर पर हमारे को उनकी जरूरत है आज तो मेरी एक बात है जो सिर्फ यहां तक है कि गट बंदन होगा तो हम बीजेपी को छोड़ना पड़े राश्चे इस तर पर आपने एक अन्वे किया उन लोगों को कि यह दिक्कत है और इस वज़े से घट बंदन थोड़ना चीए क किस वरिष्ट नेताओं से आपकी बात हुई सर आप यह मान के चलो कि प्रदानमत्री जी को छोड़ के बाकि कोई ऐसा नेता जो जिसका राजनिती बीजेपी पार्टी में या बीजेपी सरकार में चाहे वो घड़करी जी है चाहे वो अमिश्या जी है चाहे वो हमारे नड और बात पसंद आई है और उसको कब उस पे वो फैसला करते हैं तो अलग बात गटबंदन तोड़ने की बात की शुरुवात आपने की थी बीच में कुछ नेता उसमें कूदे परभारी विपलब देव भी काफी कड़े नजर आए अब क्या चौदरी साब के साथ हर्याणा बीजेपी के नेता सुर में सुर नहीं मिलाते हैं इस मुद्दे में? उसी लेवल का उदेवान जी इसलिए पल्ला जाड़ रहें कि बाई वो तो आला कमान के लेवल के नेता उनसे बातचीत करते रहे हैं पहले? नहीं नहीं मैं अब भी अब बीच में भी करता हूँ कोई कॉंग्रेस से मेरा ये नहीं है कि मैं वो मेरे दुश्मन है या मैं उनके प्रती बहुत नाराज हूँ ऐसा नहीं है। कॉंग्रेस का हर आदमी और दोस्त है मेरे बलके मैं ये कहूं कि कॉंग्रेस में ज्यादा दोस्त है राजनेतिक तोर पे तो इसमें कोई आती शुम्पी एक आखरी सवाल पूछ लेता हूं सर चलो ये तो होगई आपकी बात गठवंदन की क्या चौदरी विरिंदर सिंग जी से किसी राजनेतिक दल नें दो हजार चौबिस के लिए कोई संपर्क सादा उनकी तरफ से देखिए नंबर एक बात तो ये कि सभी राजनेतिक दलों को ये लगता कि बिरिंदर सिंग बीजेपी में रहेंगे और उनको ये भी लगता कि बीजेपी में भी इसलिए रहें कि ये गट बंदन नहीं चलेगा और इसलिए वो संपर्क क्यों करें दूसरी बात ये है कि विचार धारा के रूप में मैं मतलब कोई मुझे ये कहे कि मेरा सोशलिस्ट विचार धारा है मेरी कॉंगरिस्ट की विचार धारा या मेरी कॉंगरिस्ट ये बाते नहीं है बाते ये है कि मैं जिस दिन चाहूं मैं सोनिया जी से मिल सकता हूं जिस दिन चाहूं मैं खड़ गए जी से मिल सकता हूं जिस दिन चाहूं मैं राहूल जी से मिल सकता हूं लेकिन ये एक एक ऐसी स्टेटस है जिसमें हम राजनितिक तोर पे अपने विचारों का आदान परदान करते है कभी पार्टी बदलने की पार्टी जॉइन करने की बात आएगी तो जो लोग आज ये टिपड़ी कर रहे हैं मेरे को उन से बात करने की कोई जुरूत नहीं होगी मैं कभी भी सौनिया जी से मिल सकता हूं किसी लेवल बढले नाम ना ना मताओना जब किसी का हुआ हो कुई एक्शन किसी मिनट मेरे सुन लो मैं बीजेपी को इस बात का इल्म था कि मैं एक प्रोग्राम करूंगा और मैं अपने मतलब राजनीती के किसी प्लैटफॉर्म से नहीं बलके हमारा एक संगठन है विरंदर सिंग के साथी के रूप में उनके रूप में मैं करूंगा और उन्होंने कभी मुझे ये नहीं कहा कि आप मत करो बलके ये कहा कि हाँ हमारे को पता है वो सीनियर आदमी है बड़े लेवल पे वो लोगों को इकठा करने की शमता रखते हैं और मैं आज भी ये बात कह रहा हूँ कि बीजेपी को अगर तीसरी बार चुनाओ जीतना है मैं दावे से कह सकता हूँ कि बिरिंदर सिंग्स की भूविका एहम हो सकती है वो फैसला बीजेपी ने की एक आखरी सवाल सर्म मेरी आवाज सुनो आपकी आवाज सुनी नहीं जा रही इसलिए आप इस तरह के तीखे बात कर ले नहीं वो मेरी आवाज सुनो का तो मैं आप उसका नाम दे के बोड़ रहा था कि मेरी आवाज सुनो थी वो लोगों की गरीब आदमी की कमेरे वर्ग की किसान की इनकी मैंने कहा तेरा तेरा महीने किसान बैठा रहे और उसकी आवाज को नकार दे ये कोई बात रहा है लेकिन जो बात कही थी जीन्द में उस बात पर अडिग हैं और आज भी साफ दोर पर कह रहे हैं कि अगर जन्नाय जन्ता पार्टी के साथ गटबंदन रहेगा तो चौधरी विरंदर सिंग इस बाजपा के साथ नहीं रहेंगे वहीं सांसत बेटे और प्रेम लता जी के बारे में साफ कहना है कि इसके बारे में आप उन लोगों से बात कीजी अपने जीन्द वाले स्टेंट पर चौधरी विरंदर सिंग आज भी अडिग हैं और तमाम तरह के सवालों पर बेबाग बात करके जबाब दे रहे हैं कमेरमें स्वारब के साथ विनोध लांबा जी मीडिया दिल्ली